हलो स्टूदेंट्स, वेलकम आंड इस चैनल, स्टूदेंट्स इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 19 जुलाई 2019 के करेंट ओफियर जो की सारे कॉंपटिटिव चाहिए इसके कॉंपटिट ओफियर से बहुत ही हेलपफुल रहे था, चलिए स्टार्ट करते हूँ पहला कॉश्टिण इस वीडियो का, ताबोर एथलेटिक्स 2019 में हमा दास ने कौन सा पदक जीता, तो अंसर होगा, गोल्ड मेडल ठीक है, यह जो ताबोर एथलेटिक्स 2019 यह कॉंपटिशन था, उसमें हमा दास ने गोल्ड मेडल जीता है, उन्होंने चेक रिपबलिक में ता 200 मिटर के रिष्टी, और यह जो कॉंपटिशन था, यह चेक गर्डाजी में हुआ था, जहांकर राश्पती है, मिलो, जेमान, चेक गर्डाजी के राजधानी प्रांग, चेक गर्डाजी की मुद्रा क्या है, चेक कोरूना, अगला कोश्चन है, AIIMS ने किस संस्थान के पर किये जाने की गोश्णा किया है, यह रिखे, इसका स्लोगन है, डोनेट योर स्किन, सेव बॉन विक्टिम, इसमें क्या है, कि AIAT दिल्ली और एमस के मिलकर, प्रित्रिन तोच्वा बनाने की उन गोश्णा किया है, तोच्वा तयार किया है, जिसका अप्लास्टिक सर्च प्रित्रिन तोच्वा बध्यों के बढ़त है, अगला कुश्चन है, किस अंतराश्ट्री और संस्था द्वारा जारी रिपोर्ट में कहां गया है, भारत में कोपोश्चर के शितार लोगों की संख्या कम हो रही है, लेकिन मोटापे से ग्रसित लोगों की संख्या बढ़ तो अंसर होगा FAO, FAO के द्वारा जारी रिपोर्ट में कहा गया है ये गात कते, FAO का जो हेट क्वाटर है ये रोम और इतली में है, नेश्ट है NGT ने आती गंभीर प्रदोशित इलाकों में प्रदोश्य फैलाने वाली गतिविधियां बंद कराने के लिए सेंटर पल्यूशन कंट्रोल बोड को कितने महीने का वक्त दिया है तो अंसर होगा B, तीर महीने का वक्त दिया है NGT ने आती गंभीर प्रदोशित इलाकों में प्रदोश्य फैलाने वाली गतिविधियां बंद करने के लिए ने संगीत नातक अकादमी द्वारानिमकित में से किसे 2018 के संगीत नातक अकादमी रतन के लिए चुना गया है तो अंसरों का सोनल मान सिंग, सोनल मान सिंग को ये संगीत 2018 के संगीत नाटक अकाडमी में अकाडमी रत्म के लिए चुना गया है चार और जानीवानी हस्तियां है संगीत से रिलेटर जग्यत से जाके रुसेन सोनलमान सिंग जदिन को स्वामी और के कल्यान सुंदरम पिल्ले को सरु समती से संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप के लिए चुडा गया है किस राजमंत्री मंडल ने शहीद सैनिको के परिवारों को दी जाने वाली वित्ती सहायता 25 लाग से बढ़ा कर एक करोर रुपे की जाने की घोशना की है तो राज्य है महराष्ट्रा ठीकिए महराष्ट्रा ने गया घोशना की है कि शहीद सैनिको के परिवारों को दी जाने अलिविती सहायता 25 लाग से बढ़कर एक करोण रुपे होगी अगला है नेलसन मंडेला अंतर राश्री दिवस 18 जुलाई को मनाया जाता है देखे ये इनका स्लोगन है मैंने ये नहीं जाना कि डर का ना होना साहस नहीं है बहादुर वह नहीं जो भैभीत नहीं होता बलकि वह है जो इस भै को परास्ति करता है ये है नेलसन मंडेला जी के ये चार और 18 जुलाई का जो ये दिन है यह दिन अंतर राश्री इस तर पर लोग तंत्र के लिए संघर्ष और दुनिया भर में शान्ते की संस्कृति को बढ़ावा देने में नेलसन मंडेला के योगदान को स्विकार करता है तो संयुक्त राश्ट का जो मुख्याले है ये नियू यूर्क यूसे में है और ये 24 अक्टूबर 1945 को सापित किया गया और इसके महा सच्चिव है स्री अंटोनियो गुटेरिस ठीक है ये संयुक्त राश्ट के महा सच्चिव है निष्ट है World Day for International Justice के जिन मनाय जाता है ये 17 जुलाई को मनाय जाता है अंतराश्टी अपराधिक नयायाले मुख्याले जो है ये दहेग और नीदरलैंड में है अगला आई एस एस एफ जोनियर विश्व कप में अनीश भानवाला ने कौन सा पदक जीता है आई एस एस एफ जोनियर विश्व कप में अनीश भानवाला ने ये गोल्ड मेडल जीता है स्वन पदक ये जो आई एस एस एफ जोनियर विश्व कप जर्मनी में आयोजित किया जा रहा है पचीस मीटर रैपिट फायर पिस्टल प्रतियोगिता में स्वण पदक जीता है अनिश भानवाला जो है इन्होंने इन्होंने 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल प्रतियोगिता में सुवन पदक जीता है अगला है आर्टिफिशल इंट्लिजेंस फॉर्म लेंबिक का अधिक रहन किस ने कर लिया है तो अंसर होगा L&T इन्फो टेप यह जो है आर्टिफिशल इंट्लिजेंस फॉर्म का अधिक रहन यह L&T इन्फो टेप ने कर लिया है यह तापी प्रानी वाम ब्लडेड अनीमल कौन सा है वाम ब्लडेड अनीमल है अप्छन नमबर C, चमगादर चमगादर जो है यह वाम ब्लडेड अनीमल है Okay warm-blooded animals they generate their own heat and maintain they generate their own heat and maintain a body temperature independent of the environment और they are also known as endotherms इनको warm-blooded animals होते हैं इनको endotherms भी कहते हैं और वो अपने body का temperature होता है उसको heat होता है body का temperature होता है उसको environment से maintained करते रहते हैं और इनको endotherms भी कहते हैं and it should be noted most of the mammal and birds are warm-blooded animals maximum जो mammals और birds होते हैं they are warm-blooded animals और cold-blooded क्या होते हैं यह जो इनका body temperature होता है यह depend होता है temperature of the surrounding उनके चारोर के surrounding के उपर यह depend होता है अगर वे होट होंगे जब उनकी चारोर का environment hot होगा और अगर उनकी चारोर का environment cold होगा तो वे cold होंगे ठंडे होंगे और उनको endotherms भी कहते हैं और most of the amphibians reptile, invertebrate और most vicious जो होते हैं वो सारे cold-blooded होते हैं अगला कोश्चन है antigen, प्रतिजन जो है एक ऐसा पदार्थ है जो प्रतिरक्षी के निर्मार को बढ़ावा देता है ठीक है antigen एक ऐसा पदार्थ होता है जो की antibody के निर्मार को बढ़ावा देता है अगला कोश्चन है कि pituitary gland शरीर में किस स्थान पर एस्थित होता है तो ये होता है मस्तिस्क के आधार भाग में ठीक है ये brain है तो ये brain के यहाँ पर ये निचले सर पर ये यहाँ पर pituitary gland प्रेजेंट होता है ठीक है ताकि सभी तक ये वीडियो पहुचे और सभी को help में सके exam के त्यारे के लिए ठीक है ठीक ही पर वाचिन इस वीडियो